Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों crypto market जो है वो एकदम डेड चल रही है। हम लोगों ने देखा कि कोई भी खास मूव जो है वो हम लोगों ने crypto market में नहीं देखा। मार्केट जो है वो एकदम साइडवेज, कोई भी वॉलेटिलिटी नहीं। हम लोगों ने एक ही दिन में प्राइस का मूव जो है वो अट्ठाईस हजार डॉलर्स पे जाते देखा जब ग्रे स्केल की न्यूज आई थी, बट उसके दो दिन के बाद प्राइस जो है वो वापस वहीं आ गया और हम लोग अभी भी एकदम डेड चल रहे हैं। ओके, अभी भी अगर तुम देखोगे तो प्राइस जो है वो कुछ छब्बीस हजार डॉलर्स के करीब चल रहा है। इथीरियम सोलह सौ इकतीस, वो नंबर भैया कॉइन मार्केट कैप के ऊपर हैंग हो गया है। सो ये दोनों नंबर्स जो है वो वैसे ही अटके हुए हैं। नेक्स्ट मूव आएगा कब? ओके, लोग अभी भी अगर तुम देखो तो सब लोग वही कह रहे हैं कि यहाँ से हम लोग जो है वो बाईस हजार डॉलर तक जा सकते हैं। वजह बड़ी सिंपल है कि हम लोग 200 वीकली मूविंग एवरेज को टेस्ट कर रहे हैं और दूसरा डॉलर जो है वो सिक्स मंथ हाई पे है। ओके, और जब भी डॉलर ऊपर जाता है तो मेरे भाई वो टेक स्टॉक्स, वो crypto के लिए, वो गोल्ड, सिल्वर, इन सब कमोडिटीज के लिए, सबके लिए बहुत बहुत बुरा वक्त लेके आता है। तो यहाँ पे जो डॉलर इंडेक्स बता रहा है या फिर हम लोग जो रेजिस्टेंस को टेस्ट कर रहे हैं वैसा ही होने वाला है कि नहीं, तो मेरे भाई बिल्कुल भी नहीं। जैसा कि मैं बार बार बोल रहा हूं, हम लोग वेट करेंगे तेईस हजार चार सौ इकसठ या फिर अगर तुम देखो तो चौबीस हजार पांच सौ बासठ, ये एक बहुत अच्छा जोन है लॉन्ग लेने के लिए और हमें यहाँ पे लॉन्ग लेना है इररिस्पेक्टिव ऑफ ये सोचने के कि प्राइस जो है वो बीस हजार डॉलर तक जाएगा, वहां नहीं जाएगा। ओके, और लॉन्ग टर्म अगर तुम देखते हो मतलब 2024 की हाविंग जो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अब मेरे भाई छह सात आठ महीने दूर है, हाविंग के टाइम पे जो है वो बिटकॉइन का प्राइस 46 के हो सकता है डेफिनेटली, क्योंकि वो point seven eight six fib level रहेगा। ओके, और बाकी उसके अलावा अगर तुम देखो तो यार मार्केट जो है वो फुल डेड है। चाहे हम लोग स्टॉक मार्केट देखें वो भी रेड में चल रही है, crypto market कोई खास मूव नहीं है। इनफैक्ट इथीरियम के लिए तो इतनी बुलिश न्यूज आई है, वैन आर्क, वैन एक और आर्क दोनों ने जो है वो स्पॉट ईटीएफ के लिए, इथीरियम स्पॉट ईटीएफ के लिए अप्लाई किया है, बट स्टिल कोई मूव नहीं। और यही अगर बुल मार्केट होती तो मेरे भाई तुम शायद ये टोकन को इजीली दस परसेंट जो है वो ऊपर जाते हुए देखते। ओके, सो जहां मार्केट इतना बोरिंग चल रहा है वहीं मुझे लगा कि यार ठीक है, क्यों नहीं हम लोग stock market, specially Indian stock market जो नए ऑल टाइम हाईज बना रही है वहां थोड़ा डाइवर्ट करें। डेफिनेटली कमेंट करके बताना अगर तुम्हें आइडिया जमता है कि नहीं, बट मैं वही सोच रहा हूँ कि एक स्टॉक और बाकी crypto तो चल ही रहा है। अभी स्टिल अपने पास एक महीना सितंबर का है जहां हमें डेड चलना है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर लास्ट क्वार्टर प्रॉब्ली जो है वो बहुत तगड़ा होगा crypto market के लिए। ओके, बाकी अगर altcoins हम लोग देखें तो Ethereum bitcoin sideways, BNB point two four percent ऊपर, सब कुछ ऑलमोस्ट साइडवेज ही है। ए स्टार ये पता नहीं कौन सा टोकन है, बट ये छह परसेंट ऊपर। रेंडर डेफिनेटली ये एक अच्छा टोकन है और हम लोगों ने जहां पकड़ा था, मैंने तुम्हें याद होगा हम लोगों ने अस्सी पचासी सेंट्स पे पकड़ा था, दो ढाई डॉलर्स पे हम लोगों ने प्रॉफिट्स लिए। फिलहाल वापस डेढ़ डॉलर पे है, बट अगेन मैं वही कहूंगा कि अभी पैसा जो है वो साइड पे रखो, बिल्कुल किसी भी चीज में इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। अगर तुम बिटकॉइन और इथीरियम में डीसीए कर रहे हो तो it make sense, but उसके अलावा altcoins के पीछे फिलहाल मत भागना, ओके। और ये टोकन मेरे भाई चौंतीस डॉलर्स, ये एक बहुत अच्छे जोन में है, सो मेक श्योर इसे जरूर एक्यूमुलेट करना, ओके। उसके अलावा लुक ऑन चेन वाले हमारे भाई ने मैटिक के एड्रेसेस निकाले थे कि भैया ये लोग जो है वो बिटकॉइन Binance के ऊपर मैटिक डिपॉजिट करके डंप करने जा रहे हैं, बट मैटिक ने वो न्यूज को डिनाई कर दिया और उसने कहा कि हमारे वॉलेट्स नहीं है, ओके। जेपी मॉर्गन बाहर आके जो है वो अब अपना टोकन बनाने जा रहा है, जिसे ब्लॉकचेन और crypto के ऊपर विश्वास नहीं था, वो अपना टोकन लॉन्च करने जा रहा है। सो ये XRP को प्रॉब्ली जो है वो टक्कर देने की कोशिश कर रहे हैं, ओके। और XRP भी अपना जो है वो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग करने जा रहे हैं, सो वो भी एक अच्छी न्यूज है, <laughs> ओके। उसके अलावा Cardano ने एक नई टेक्नोलॉजी लॉन्च की है जिसका नाम है रैप ट्रांजैक्शंस। अब ये रैप ट्रांजैक्शंस का मतलब क्या है, देखो होता क्या है कि जब तुम्हें इथीरियम चेन के ऊपर कोई टोकन को ट्रांसफर करना है तो तुम्हें इथीरियम चाहिए, ओके। बट अब Cardano क्या कहता है कि ठीक है तुम हमारी चेन के ऊपर जो है वो टोकन्स मूव करो, तुमको Cardano रखने की जरूरत नहीं है, हम लोग उसका मैनेज कर लेंगे। सो ये बहुत अच्छी न्यूज है, क्योंकि कई बार क्या होता है, मुझे मेरे साथ तो अभी भी हुआ है यार, मैंने नियो का गैस टोकन पहले निकाल दिया, नियो नहीं निकाला, वो वहीं पड़ा है। इथीरियम के ऊपर अगर टोकन्स पड़े तो इथीरियम निकाल लो तो वो टोकन्स कभी निकल ही नहीं पाते। सो Cardano का भी वही सीन था, बट एटलीस्ट अब ये लोग जो है वो बढ़िया एक नई टेक्नोलॉजी लेके आ गए हैं, ओके। ओवरऑल बाकी सब कुछ बहुत बोरिंग है, सो इसीलिए मैंने सोचा चलो इंडियन स्टॉक मार्केट देखते हैं। सो अगर हम लोग इंडियन स्टॉक मार्केट देखें तो मेरे भाई ये है अपना निफ्टी जो उनतीस हजार दो सौ सत्तर रुपए के पास है। सो हम लोग हम लोग गॉसियन चैनल बंद कर देते हैं। तो मेरे भाई ये फुल ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, okay. Bearish divergence at least नहीं है, क्योंकि अगर तुम देखोगे तो प्राइस और आरएसआई दोनों जो है वो हायर हाईज बना रहे हैं। बट एक चीज यहाँ पे जो डरने वाली है वो मेरे भाई ये राइजिंग चैनल, जैसा कि हम लोगों ने बिटकॉइन में देखा वही सेम हम लोग जो है वो हमारे निफ्टी मार्केट में भी देख रहे हैं, ओके। सो हमें यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है, डेफिनेटली अभी थोड़ा करेक्शन होगा जिससे हम लोग वापस ये अठारह सौ, अठारह हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए पे आएंगे। सो मैं वही कहूंगा कि अगर तुम लोग मार्केट में हो तो एक बहुत अच्छा टाइम है प्रॉफिट्स लेने का, चाहे वो निफ्टी में है चाहे वो सेंसेक्स में है, दोनों में तुम देख सकते हो हम लोग एक राइजिंग चैनल बना रहे हैं और जब भी ऐसा चैनल बना है हम लोगों ने हमेशा डंप ही देखा है, ओके। सो डेफिनेटली प्रॉफिट्स लो।
अब इस मार्केट में जब हमें कोई स्टॉक लेना है तो उसमें ये एक बहुत अच्छा स्टॉक है विप्रो। अब विप्रो क्यों, वो यहाँ देखो, एक तो वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर विप्रो ने बहुत देर तक ये रेजिस्टेंस सपोर्ट को झेला है, फाइनली ब्रेक किया है। ब्रेक करने के बाद तुम वीकली कैंडल देख सकते हो कि कितनी ज्यादा बुलिश है। उसके बाद अगर मैं मूविंग एवरेजेस के ऊपर जाऊं तो 200 वीकली मूविंग एवरेज के ऊपर जो है वो प्राइस आ चुका है। डेली टाइम फ्रेम के ऊपर अगर तुम देखते हो तो हम लोग जो है वो एक बुलिश फ्लैग बना रहे हैं। सो ये एक बहुत अच्छा जोन है, ओके। और अगर यहाँ पे ट्रेड लेना है तो डेफिनेटली फ्लैग का जो है वो बॉटम पकड़ो और हमारा टारगेट जो है वो ये फ्लैग का पोल रहेगा, ओके। सो ये फ्लैग का पोल जो है वो इजीली हमें यहाँ से चार सौ सत्तर रुपए के करीब ले जाएगा। सो ये बहुत क्विक ट्रेड्स है, मतलब ये ऐसा डे ट्रेडिंग टाइप ट्रेड है। और तुम देखोगे तो तेरह परसेंट का मूव जो है वो हमें ये स्टॉक दे सकता है, ओके। और दूसरा क्यों चार सौ सत्तर डॉलर्स, वो यहाँ तो चार सौ सत्तर रुपए, वो वजह तुम यहाँ देख सकते हो भैया, वो हमारा एस एम ए हंड्रेड है वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा, ओके। और अगेन ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सो मेक श्योर अपनी रिसर्च जरूर करना। बट तुम्हें मुझे ये भी कमेंट करके जरूर बताना कि crypto में अगर हम लोग स्टॉक्स देख रहे हैं तो वो ठीक है, और अगर तुम्हारे कोई स्टॉक्स देखने हैं तो वो भी डेफिनेटली पिंग करके बताना, ओके। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.